Like, subscribe and press the bell icon. जय श्री राम। आज मैं इंग्लिश की ग्रामर की ट्रिक लेकर आई हूँ, छोटी सी है। ऑल टुगेदर पूरी तरह से, इसका मतलब होता है कम्प्लीटली, और एक होता है ऑल टुगेदर मतलब सभी एक साथ। चलिए कुछ सेंटेंसेस मैंने लिए हैं और इसमें हम ये दोनों वर्ड्स यूज करके देखते हैं। The cost was high, cost जो है पूरी तरह से हाई है, तो यहाँ पर हमारा लगेगा all together. We went all together, सभी एक साथ। We went all together to the party, party में सभी एक साथ गए थे, तो ये वाला ऑल टुगेदर लगेगा, ये वाला नहीं लगेगा, क्योंकि इसका मतलब होता है पूरी तरह से completely. We clean the room, तो सबने मिलके एक साथ रूम साफ किया ना, तो इसलिए हम ऑल टुगेदर ये वाला लगाएंगे, ऑल टुगेदर। तो ये वाला ऑल टुगेदर लगेगा क्योंकि सबने मिलकर रूम साफ किया। It stopped raining, तो अब इसमें ये वाला ऑल टुगेदर तो नहीं लगेगा क्योंकि सभी के साथ मिलकर, तो it stopped raining, तो इसमें ये वाला ऑल टुगेदर आएगा क्योंकि पूरी तरह से बारिश बंद हो गई। अगर आपको ये छोटा सा ट्रिक अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।